तो हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है पार्थ और आप देख रहे हैं दारेल फ्रेंट पार्थ दोस्तों अगर आपने ट्रेन में सफर करते हुए अगर आपने रेल वे ट्रैक के किनारे अगर गौर किया होगा तो आपको ट्रेक के किनारे कुछ-कुछ दूरी पर इस तरह के स्वेर्ड शेप के प्लीट सरफेस बना दिखेगा इस वीडिय considering की ट्रेंड कि किनारे स्वेर्ड शेपके प्ली बना जाता हि में इनका एख यू ग्रित तो दोस्तों आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों मैं ट्रेन में कहीं जा रहा था तो मैंने गौर किया कि एक फिक्स डिस्संस पर ट्रैक के किनारे इस तरह का एक स्क्वेर शेप का सर्फेस बना हुआ है और ये पूरे ट्रैक के किनारे पर था फिर मैंने सोचा कि ये क्यों बनाया जाता है क्योंकि रेलवे में कुछ भी बेवजा नहीं होता तो मैंने गूगल पर इसके बारे में जाननी की कोशिश ची तो मुझे ये पता चला कि इसकोल शेप का नाम होता है Refuse Indicator जिस पर कॉंक्रीट के वाइट बोड पर ब्लैक कलर से आर और बलेक टी लिखा जाता है दोस्तों इसको ट्रेक की किनारे इसलिए लगाया जाता है ताकि रेलवे ट्रेक पर जो भी वरकर्स कान करते हैं उनके पास समान के साथ साथ ट्रॉली भी होती है और अगर इस समय ट्रेन आती है तो वह वरकर्स Refuse Indicator पर जाक के अपने समान के साथ महाँ खड़े हो जाते हैं तो दोस्तों इस वज़ा से Refuse Indicator बनाया गया है जिस से कि ट्रेन के आने पर वरकर्स को कोई प्रॉबलम ना हो और वह अपने समान को सुरक्षिट रख सकें तो दोस्तों आज की वडियो में बस इतना आई तो मिलते हैं आप से अगरी वीडियो में थैंक्यू बाबाई